नमस्कार साथियों, आज हम एडी से चोटी तक की कमजोर व बंद हुई नसों के कारण, समस्या, लक्षण व इनको खोलने के असरदार घरेलू उपायों की चर्चा करेंगे। आजकल नसों में ब्लॉकेज एक आम समस्या बनती जा रही है। खराब खान पान, एक्सरसाइज न करना व गलत जीवन शैली के कारण शरीर की नसों में बह रहा खून गाढ़ा हो जाता है, जिसके कारण नसों में ब्लॉकेज और सूजन आ जाती है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से भी कई लोग इस समस्या का शिकार हो रहे हैं। हाथ पैरों में खून का प्रवाह अधिक होता है, जिस कारण यह समस्या शरीर के इन दो अंगों पर सबसे ज़्यादा दिखाई देती है। साथियों, एक शोध के अनुसार 40 से 60 फीसदी भारतीय युवा व बड़े बुजुर्ग नसों में ब्लॉकेज की समस्या से ग्रस्त हैं, जो कि बेहद भयावह है। नसों में कमजोरी व ब्लॉकेज के कारणों में खून का गाढ़ा होना, गलत खान पान, चोट लगना, खराब ब्लड सर्कुलेशन, घंटों तक बैठे रहना, शारीरिक गतिविधि न करना व मोटापा आदि मुख्य हैं। इस समस्या के लक्षणों में ग्रस्त स्थान पर गांठ बनना, जलन होना, नसों में खून के थक्के बनना, हाथ पैर सुन्न हो जाना, अंग फड़कना, नसों का नीला पड़ जाना, एक जगह पर नसों का रस्सियों की तरह मुड़ जाना, पैरों में भारीपन महसूस होना, मांसपेशियों में ऐंठन आदि मुख्य हैं। साथियों, अगर सही समय पर इस समस्या का इलाज न किया जाए तो कोलेस्ट्रॉल बढ़ना व हार्ट अटैक की समस्या हो सकती है। इन सभी समस्याओं से निजात पाने के लिए आज मैं एक ऐसा प्राकृतिक घरेलू नुस्खा लेकर आया हूं जिसके मात्र 10 दिन सेवन करने से आपकी ब्लॉकेज से संबंधित सभी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। वह साथ में कुछ सावधानियां जो इन सभी समस्याओं से बचने में सहायक रहेंगी। चलिए जानते हैं इस नुस्खे में प्रयोग की जाने वाली सामग्री, प्रयोग व विधि के बारे में। सामग्री में हम यहाँ दालचीनी एक ग्राम, काली मिर्च 10 ग्राम, तेज पत्ता 10 ग्राम, मगज के बीज 10 ग्राम, धागे वाली मिश्री 10 ग्राम, अखरोट गिरी 10 ग्राम, अलसी बीज 10 ग्राम लेंगे। इस नुस्खे की बनाने की विधि में हम इन सभी सामग्री को ग्राइंडर में अच्छी तरह से पीसकर बारीक पाउडर बना लेंगे। इस मिश्रण को बराबर बराबर 10 हिस्सों में बांटकर 6-6 ग्राम की मात्रा में अलग-अलग कागज की पुड़िया बना लेंगे। यह आपकी 10 दिन की उपयोग की मात्रा है। रोजाना खाली पेट इस मिश्रण की एक एक पुड़िया एक गिलास गुनगुने पानी के साथ सेवन करें। इस दवा के खाने के एक घंटे बाद तक किसी भी चीज का सेवन ना करें। 10 दिनों में ही आपको गजब के फायदे मिलने लगेंगे। पूरी तरह फायदा लेने के लिए इस क्रम को 3 महीने तक जारी रखें। यह एक ayurvedic उपाय है जिसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इस दौरान रखे जाने वाली सावधानियों में खूब पानी पिएं, हल्का व्यायाम करें, जंक फूड, तली भुनी चीजें, अधिक नमक व शुगर से परहेज रखें। धूम्रपान व शराब का सेवन ना करें। ग्रस्त जगह पर कभी-कभी सरसों के तेल को गर्म करके मालिश करें। इस दौरान विटामिन सी से युक्त फलों का सेवन करें, जैसे संतरे व अनानास आदि। कभी-कभी किशमिश का सेवन करते रहें। आशा है आपको जानकारी पसंद आएगी और आप इसका पूरा लाभ उठाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट व शेयर करें। ऐसे ही स्वास्थ्यवर्धक वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें व बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।